आज आपको स्वागाइत हमारे यूट्योब चैनल बेस्ट पढ़ाई में इस पार्ट में हम लोग मैंकर चेप्टर 2 एक्ससाइज मुट 2.2 सॉल्ट करेंगे इससे पहले जो मैंने आप वीडियो अप्रियोट किया था जिसमें हमने 2.1 के आरे में पढ़ा था उसे मैंने गलती से एक चीज़ आप उता दे थी जोने एक क्वेशन पर सॉल्ट किया हुआ है इसमें मैंने यहां तक तो आपको सही आंसा था कि आंसा था माइनस 4y3 मैंने ग 1y2 from a number and multiply the result by 1 by 2, you get 1y8. What is the number? याने इन में का रहा हुआ कोई एक number लो उसको 1 by 2 से subtract करो उस number से और जो answer है उसको multiply करो इससे तो आपको यह मिलता है. इसके लिए आपको तादम क्या करना है सबसे पहले आपको ले लेना है number. Let the number be x. हमने वो number मान लिया, x है. तुमके वैसा क्या कह रहा है तो according to question, question कर रहा है if you subtract 1 by 2 from a number कोई भी number से जैसे कोई यह number है इसे 1 by 2 को subtract कर दो and multiply the result यादि इसको जो result है यह result आगया इसको 1 by 2 से multiply कर दो तो तुमको मिलेगा 1 by 8 यह कह रहा है तो इसी कोई इसी तरफ लिखेंगे according to question कर रहा कि x से 1 by 2 को subtract करो तो जो result है उसको 1 by 2 से multiply कर दो into 1 by 2 तो आपको जो answer मिलता हो रहता है 1 by 8 अब इसको बस्तुमको solve कर देना दाइस इसको तो इथार यह multiply में है और इथार जो 2 है divide में उधर जाएगा तो इसको इसको प्रोकल हो जाएगा तो जाएगा यहां पर यहां पर यह आ गया वान इंटू 1 और फोर इंटू 1 फोर इंटू 1 फोर इधर देखिए फिर इथार ओन एकलतू 1 फोर इंटू 2 फोर ए लिटेंगे इसका जाएगा वान प्लस टू अस्रों एकशी को सब्देख्त करदें पहले मेल्टिप्लाइए करें वन बाइपकों से यह नップर था और तो हम कुछ सी तरह सॉल बने हैं इस तरह से question 1 होता है complete गाइस यह है हमार question number 2 इसमें दिया हुआ है the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 meter सब्सक्राइब मैं आपको आदो perimeter क्या होता है perimeter कोई भी चीज दिये कोई भी boundary दिये है उसकी सभी side का sum जैसे square दिये है इसका प्लस इसका प्लस इसका प्लस इसका यह कलाता है perimeter circle है तो पूरी यह जो length है यह कलाता है perimeter इसी को circumference कहते हैं वसे हाँ पर यह रेक्टेंगर तो the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 meter its length is two more than twice its breadth यानि उसकी length जो है दो ज्यादा है उसके दो गुना कने पर breadth से जिसमें आपको समझाऊंगा आप अब घराएगे का नहीं what are the length and breadth of a pool सबसे पहले हम आ लेते हैं यह है pool rectangular pool हम इसको माल लेते हैं यह है length और यह है breadth तो अब हम लोग लिखने चाहता है length the breadth यानि जो breadth होगी पूल की breadth of the pool भी x, x meter हम आ लेते हैं कि जो breadth होगी पूल की वह x meter है meter हमने क्यों लिया क्योंकि यह पर पहले meter हमको meter दिया था अगर आप और को unit लेते तो answer का लाता था फिर आंगे क्या दिया है therefore length equal to length भी बना दिया है length दिया है हमको इसका यानि breadth का दो गुना कर दें जो breadth है इसका दो गुना कर दें और इसमें दो जोड़ दें यानि हमने यह मालना breadth x तो यानि हमको क्या करना है 2 into x plus 2 meter यानि कि 2x plus 2 meter माले length क्या हो जागे बोला है कि its length is 2 more than twice its width यानि इसकी जो length है यानि यह जो है यह अगर यह b है तो इसकी length होगी 2b plus 2 यह length जो है दो जादा है इसका दो गुना करने पे यानि breadth अगर b है तो इसकी length हो जाएगी 2b plus 2 जैसे अगर यह 4 होती तो इसके length होती इसका दो गुना यानि 2 into 4 plus 2 यानि कि 2 into 4 8 plus 2 यानि 10 तो इस तरह से हमारे length निकला है अब आगे बोला है हमको according to person दिया था perimeter of pool equal to 154 meter हमको इसने यह दिया था अब हम जाते है perimeter of rectangle क्या होता यह rectangular समें pool है यह perimeter of rectangle लगा देना है तो perimeter of pool होता है 2 into length plus build equal to 154 meter इसको यहाँ पर 2 जो है multiply में इधर आजाएगा divide में तो L plus B equal to 154 by 2 meter अब यहाँ पर आप इनकी value रगदें L की value है क्लिकते 2x plus 2 2x plus 2 यहाँ से और plus plus के sign B की क्या value है x x equal to इसको जब आप divide करेंगे तो answer आजाएगा 77 meter यहाँ जो है 2x plus x 3x plus 2 equal to 77 meter this implies 3x equal to 77 meter minus 2 this implies 3x 77 meter से तो चला गया यहाँ 75 75 meter यहाँ x equal to 75 upon 3 इधर 3 into x यहाँ multiply में इसको 3x के साथ इधर जाएगे divide में किया जाएगा 25 meter किस कहले हो आगई x की अब हम लोग लिख देंगे hence breadth equal to यहाँ जो breadth की हमसे length of breadth of pool साथ pool की breadth of pool equal to हमने क्या आथा breadth of pool x meter यानि x आ रहा हमारा 25 तो breadth आगए 25 meter इससे तरह length of pool यहाँ length of pool equal to हमने कितना हाथ 2x plus 2 हमको दिया था 2x plus 2 meter इसमें value रख दें 2x एडी 2 into 25 x value 25 आगई plus 2 meter तो 2 into 25 50 plus 2 meter answer आगे हमारा 52 meter इस तरह से हमारी length breadth थागए 25 meter और length थागए 52 meter इससस question 2 होता है complete गाइस यह हमारा question number 3 इसमें हमको दिया है the base of an isocellus triangle is 4 by 3 cm the perimeter of triangle triangle का sign triangle is 4 by 2 upon 15 cm what is the length of the either of the remaining equal sides सबसे पहले हमको दा दो यहां पर लिखा है isocellus triangle तो isocellus triangle कौन से होते हैं isocellus triangle वो triangle होते हैं जिनकी कोई भी दो side equal यह side और यह side equal है और यह वाली unknown है तो यह वाली side के हमको length दिया है 4 by 3 cm आप इन में भी दिया हमको पहरी meter यानि इसका प्लस यह प्लस यह प्लस यह कि हमको दिया है इतना सबसे पहले हम लेते हैं कि इसको लेक्ट कर लेते हैं let the equal sides भी एक्स सेंटीटर है तो हमने बताया आपको कि दोनों side equal होते हैं अगर यह x होगी तो यह भी x होगी अब हमको क्या दिया है according to question parameter of triangle equal to sum of all sides यानि सभी side का प्लस करते हैं लेकर हमको यहां पर दिया क्या है 4 right 2 upon 15 cm इसी को जब और लिख देंगे तो यह 15 फोर जा सिस्टी प्लस टू सिस्टी तो अपन 15 cm यह दिया हमको parameter अब parameter of triangle का सारी side का प्लस करते हैं तो हमारा parameter प्लस यह प्लस यह इसका इक साइड हमार यह x x plus यह भी दो साइड इक्वाल होते हैं तो यह धी x plus x plus 4 by 3 cm इक्वाल इक्वाल तू सिस्टी तू बाइ 15 cm आज गास इस पूरे एक्सरसाइज वर सबसे इंप्लस चीछाट इक्वेशन वाना है अगर इक्वेशन बढ़ गई तो आंसर तुरांत आज जाएगा और हमापर स्वाल करेंगे तो x plus x 2x equal to 62 by 15 cm इधर यह 4 by 3 plus में था उस अच्वाल गया माइनस में माइनस 4 by 3 cm इसको जब करेंगे तो 2x equal to 2x रिखा रहेंगे इसको solve के विन में ले लिए LCM वीचा जाए LCM 15 15 किते जा 15 ? 1 जा तो उपन इंडेटर साथ 1 से माइनस की साइन तो माइनस 3 किते जा 15 ? 5 जा 4 को माइनस 5 के साथ यह आ गया 10 cm पना चलता रहा इसको 2x equal to 62 minus 20 upon 15 cm इसको 2x equal to 42 by 15 cm इसको 2x equal to 42 by 15 cm इसको 2x अब इधार यह 2 के साथ x multiply में था इधार आगा divide में तो 42 by 15 into 1 by 2 cm 2 जा 21 कट जाएगा अब यहाँ पर 3 5 जा और 3 7 जा यानि 7 by 5 cm आ रहा अब हमको क्या पूछा था what is the length of the either of the remaining equal sides यानि क्या length होगी वह equal sides की तो equal sides की length आ गई x यानि क्या हम लिख लेंगे hence length of equal sides of triangle equal to x cm x किता है हमार 7 by 5 तो 7 by 5 cm बस इसका समार क्या पर 3 होता है complete गर्स यह हमार कर्सान नम्बर 4 इनमें यह sum of two numbers is 95 if one excels the other by 15 find the numbers तो इन में बोला कि कोई भी दो number है तो हमारत है let the first number यानि कोई पहला number या first number भी x ग्या ग्या अब क्या बोला कि if one excels the other by 15 इसका संची अगर कोई एक लर्का है जिसका नाम है x तो दूसरा लर्का को कह रहा है कि वह x से 15 जादा है यानि x plus 15 है इसी तरह therefore हम लिख रहेंगे other number equal to other number equal to x plus 15 यानि हमको कहा था कि या छोड़ जाए लाइन sum of the two numbers is 95 इसको बाते solve करेंगे बोला है if one excels the other by 15 एक जो है दूसरे से 15 जादा है तो मारत है अगर एक है x तो दूसरा होगा 15 जादा है यानि x plus 15 होगा तो हम लोग लिख रहेंगे according to question अब क्या दिया था इन दोनों number के जब plus करते हैं सम करते हैं जोड करते हैं तो हमारा answer this implies x equal to 40 meter अब हम लोग लिख देंगे सिदे कि hence पूछत क्या number होगा hence first number equal to x equal to 40 और other number other number equal to x plus 15 यानि वोला था दूसरा number जो है x से 15 जादा है क्यानि x साखी वैलो आ गए 40 तो 40 से 15 जादा है यानि answer आगे 55 अगर आपको चेक करना हो क्या answer सही आरा की गलत तुमको क्या बोलाएं इन दोनों number को जोड करते हैं तुमारा 95 बहना चाहिए तो आप चेक करने के लिए इन दोनों number को जोड कर लिए तो यह 40 x कर लो आगी 40 और x प्लस 15 क्या गए 55 प्लस 55 जिसको तो जोड़ेंगे तो answer आगा 95 यान के हमारा जो answer आगा वो प्लस आएं यह जोडी है जो जोड़ेंगे थे कशने दूर में प्लस 12 तो यह फिर्त डूर तो नमबर ठीएं यह फार्श को तयुक्त और गतेरा दूसरा थी था तो फिए डाट यानि क्रम्चा नंबर को भी नंबर आए उनको हमें सच शीधम को उनके आंगे एक्स लगा देना 5x 3x तो अब आगे दो नंबर किसमें है 5x है और एक 3x है और अब आंगे करसा नहेंगे में दिया है कि दोनों को इससे तरह हमको यह दिया है कि जब इसको इसको माइनस करते हैं इसको इसको माइनस करते हैं 5x से तो हमारा आसर आता है 18 यानी 5x माइनस 3x इकोन PKPY करते हैं इसको माइनस 18 यह कहरा हमारा क्योंक यह क्यों यह हमारा एक्योश्न अभी तो सूल करते हैं 5x मानस 3x अगे 2x इकोन PKPY 18, this implies x equal to 18 upon 2, x value अगे 9, और बोला 5 अदर नमबर, therefore, first number equal to, अमने क्या अदर था, इतर नमबर, 5x, first number equal to 5x, equal to 5 into 9, 45, गया अगया, second number, second number आया हमारके 3x, तो 3 into 9, 27, बस, इतना को करना था, और अगर अभी आपको इसको चेक करना हो कि कैसे अगर यह हमारा जो answer आ रहा, यह सही कि गलत, तो क्या रहा है, दो नमबर ratio, ratio मतलब जब divide करने पर, एक्टम सिंप्ली फॉर्म में इतना आए, दोनों को आप divide करने, 45 by 27, 9 5 जा, 9 3 जा, दोनो से यह question complete होता है, guys, यह हमार question number 6, इनमें यह 3 consecutive integers, add up to 51, what are these integers, सबसे पहले में आपको इसका meaning मतलब क्या होता है, consecutive मतलब होता है, लगातार, यानि कोई भी number है, 2, तो इसका consecutive, यानि आगे का 3, पिर आगे 4, 5, यह जो number आ रहे हैं, यह लगातार, लगातार को कहते हैं, consecutive, तो 3 consecutive integer का जब plus करते हैं, हमारा 50 बनाता है, तो let the, हमाल लेते हैं, कि हमारा पहला integer जो है, first integer भी, x, हमारा पहला integer है, x, therefore, second integer क्या होगा, therefore, second integer equal to, अब हमने यहां पर देखा था, यह 2 था, यहां पर 3, यह 4, यह हम दिया है, यह हमारे consecutive हैं, इसको माल लेते हैं, अगर यह x है, यह हमारा क्या रहा, इसको यह हमारा 2, इसको करते हैं, 2 plus 1, जागे 2 plus 2, यहां पर 5 रिखते हैं, यह 2 plus 3, यह इसमें, इसमें सब 1, 8 plus होता चल रहा, तो, therefore, second integer equal to, x plus 1, और third integer, यानि 3 integer दिया था, third integer equal to, x plus 2, जैसे हां पर 2, फिर 2 plus 1, 2 plus 2, 2 plus 3, इस तरह लगता चल रहा है, इ प्लस एक साथ कर देंगे तो लिखेंगे according to question यानि question की साथ से question कहा रहा था जो वो तिनों को सम करने प्यार है 51 तो x प्लस x प्लस 1 प्लस x प्लस 2 इक बाट तो 51 तो x फ्लस x फ्लस 1 प्लस x फ्लस 2 इक साथ कर ज़िए x फ्लस x 2 एक प्लस x 3 x तो अगे 3 x 1 प्लस 2 3 प्लस 3 इक बाट तो 51 या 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 अभि यहा पर 3 x इक बाल तो एक साथ मिनस में तो 51 मिनस 3 इस इंप्लाइज 3X इकल तो 15 माइनस 3 आएगा 48 इस इंप्लाइज X इकल टू इधा 3 में था उधा जाएगा डिवाइड में 48 वाइज 3 इकल टू 16 या क्या हमारा आंसर therefore या फिर hence भी आप लिख सकते हैं hence या फिर therefore कुछ एक ही लिखना है दो नहीं लिखना hence हमको कुछ आप वह इंटीजर क्या है therefore first integer equal to x value 16 second integer second integer equal to x plus 1 या 16 plus 1 17 third integer third integer equal to x plus 2 या 16 plus 2 या आगे हमारी तीन इंटीजर अगर अभी आपको चेक करना हो कि कैसी आएगा तब तीनों नमबर को प्लस करिजे अगर तीनों नमबर को प्लस करने फिर 51 आ रहा यानि हमारा आंसर करेक्ट है तो 16 plus 17 plus 18 8 7 15 plus 6 8 7 15 plus 6 21 1 करिया है 2 2 plus 1 3 4 5 51 आ रहा या नहीं हमारा आसर करेक्ट है आप मुहरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करना ना पुलें